chanakyaniti चाणक्य द्वारा रचित एक नीति ग्रंथ है, जिसमें जीवन को सुखमय और सफल बनाने के लिए उपयोगी सुझाव दिए गए हैं। इस ग्रंथ का मुख्य विषय मानव समाज को जीवन के हर एक पहलू की व्यवहारिक शिक्षा देना है। जानिए चाणक्य की कुछ ऐसी महत्वपूर्ण नीतियाँ जो जीवन के किसी न किसी मोड़ पर काम आ सकती हैं। नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, अगर आप किसी का प्यार पाना चाहते हैं, किसी से बेइंतहा मोहब्बत करते हैं और आप उस मोहब्बत को अपनाना चाहते हैं, तो बस एक लौंग मुंह में रखकर सात बार ये एक चीज़ बोल दीजिए, बस आप जो चाहोगे आपको वही मिलेगा। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। आप हमारे चैनल पर नए हैं, आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें ताकि आपको हमारे चैनल के माध्यम से ऐसा ही ज्ञान सबसे पहले प्राप्त हो सके। तो चलिए दोस्तों, आज का वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, महान ज्ञानी आचार्य चाणक्य जी ने अपनी chanakyaniti में जिक्र किया है कि जो इस उपाय को करेगा उसका उसको रिजल्ट अवश्य मिलेगा। अगर आप भगवान श्री कृष्णा के सच्चे भक्त हैं तो कमेंट बॉक्स में एक बार जय श्री कृष्णा राधे राधे जरूर लिख दें। भगवान श्री कृष्णा ने भी कृष्ण नीति में जिक्र किया है कि प्यार करने वालों को उनका प्यार मिलेगा, लेकिन साफ नियत वालों को प्यार नसीब हो ना हो पाएगा। आप नियत साफ रखोगे तो आपकी साफ नियत की बदौलत आपको आपका प्यार मिल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, उपाय है वास्तु के अनुसार शाम के समय एकांत में आप एक लौंग मुंह में रखकर और सात बार उसका नाम बोलें जिसे आप अपना बनाना चाहते हैं, बस सामने वाला आपका बन जाएगा। ये उपाय आप सात दिन लगातार करें और आपको इसका रिजल्ट अवश्य मिलेगा। लड़की आपके प्यार में दौड़ी चली आएगी। दोस्तों, लड़की आपकी हो जाएगी। तो दोस्तों, अगर आप किसी को अपना बनाना चाहते हैं, किसी का प्यार पाना चाहते हैं, तो आप ये उपाय अवश्य कीजिए। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।